गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे AXIS BANK ABYB program के बारे में और ICICI bank 47 batch के बारे में, जिसका रजिस्ट्रेशन का कुछ अपडेट आया है। तो इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ वन बाय वन। तो फ्रेंड्स, काफ़ी लोग जो है AXIS BANK ABYB program का फॉर्म भर रहे थे, तो उनको प्रॉब्लम कहाँ आ रही थी, जो पिछले साल वाले हैं, पिछले ईयर में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था, तो उनका किसी कारणवश नहीं हो पाया, तो वो इस बार जब अप्लाई कर रहे हैं उसी एम कैट I D से, ठीक है, तो उनको बता रहा है thank you for your registration, जो भी बता रहा है उनको, ठीक है। तो वो लोगों का क्वेश्चन था कि हमको फ़ी पे करने का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है, क्या वन टाइम फ़ी है या हर बार फ़ी पे करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, कल ही मेरी बात हो गई है AXIS BANK ABYB program से, मैंने मेल किया था उनको, ये सारी चीज़ें पूछा था, तो उन्होंने जो है मुझे मेल करके सब कुछ क्लियर कर दिया है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मेल उन्होंने मुझे भेजा है, ठीक है। तो मैंने उनको सीधा ही पूछा था कि क्या वन टाइम फ़ी है या हर एक बार आपको पे करना पड़ेगा। तो देखिए, we would like to inform you that you have to register with an email ID which has not been used earlier for the program। ठीक है, इसका मतलब है कि अगर आपको अभी अप्लाई करना है तो आपको फिर से न्यू ईमेल आईडी क्रिएट करना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप ये समझ के चलोगे कि मेरा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया तो आपको जो है कोई मेल आने वाला नहीं है, ये आपको बता दूं फ्रेंड्स। आपको सिंपली करना क्या है, आप जाइए न्यू ईमेल आईडी क्रिएट करिए और फिर से रजिस्ट्रेशन करिए, तब आपको फ़ी पे करने का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो सभी लोगों का डाउट जो है अभी क्लियर हो चुका है। तो अगर आपने अभी तक पैन कार्ड नहीं बनाया है तो पैन कार्ड बनाइए जल्दी से जल्दी। लास्ट डेट जो अभी काफ़ी टाइम है इसको ओवर होने के लिए, तो आप तब तक अपना पैन कार्ड बना सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। तो सिंपली आपको करना क्या है, अब अब जो भी ओल्ड कैंडिडेट है, ठीक है, जो भी प्रीवियस कैंडिडेट है, उनको न्यू रजिस्ट्रेशन अपना करना है, न्यू ईमेल आईडी बनाना है और फिर जाके रजिस्ट्रेशन करना है। और जो न्यू यूज़र है वो तो आप अपना रजिस्ट्रेशन कर ही सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये वीडियो जैसे ही एंड होगा तो आपको पॉपअप शो होगा दो वीडियो का, उसमें आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो उस पर आप क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आया होगा। तो चलिए बात करते हैं ICICI BANK PO के बारे में। ठीक है, देखिए काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि उनका अप्लाई हुआ या नहीं। देखिए, उन्होंने ICICI bank 47 batch के लिए अप्लाई किया था काफ़ी स्टूडेंट ने, तो वो लोग पूछ रहे थे कि अप्लाई कैसे हुआ, हमको पता कैसे चलेगा। तो फ्रेंड जैसे आप लॉगिन करोगे ना तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। आपको जो है अपने लॉगिन जैसे ही करोगे वहाँ पे I C I C career dot com पे जाके लॉगिन करोगे तो आपके सामने जो है कुछ पेज खुलेगा जिसमें आपको लिखा रहेगा कि एप्लीकेशन स्टेटस करके, ठीक है, एप्लीकेशन स्टेटस, उस पर आप जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। इसमें आपको दिखाया जाएगा कि आपने किन किन बैच के लिए अप्लाई किया है। अब 47 बैच के लिए आपको कैसे पता चलेगा कि आपने अप्लाई किया है? अगर आपके एप्लीकेशन स्टेटस में लास्ट में दो प्रोबेशनरी ऑफिसर है, ठीक है, दो प्रोबेशनरी ऑफिसर करके लिखा है तो समझ लीजिए आपका अप्लाइड हो चुका है। अगर नहीं हुआ है, नहीं लिखा है, एक भी है तो भी आप समझ लो कि आपका अप्लाइड हो चुका है, ठीक है। फिर भी एक बार आप कैसे करिए, जैसे मैंने वीडियो में बताया कि आपको किस तरीके से अप्लाई करना है, बस उस तरीके से आप अप्लाई कर देना, ठीक है। उसकी वीडियो भी मैं एंड में आपको दिख जाएगी, जैसे ही वीडियो ख़त्म होगा उसके एंड में आपको दो पॉपअप शो होगा, उसमें वीडियो मिल जाएगी कि, कि किस तरीके से अप्लाई करना है 47 बैच के लिए। तो उसमें मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया है, तो वो वीडियो आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसमें मैंने बताया है कि आपको सबसे पहले career I C I C career dot com पे जाना है, उसके बाद सर्च एंड अप्लाई पे क्लिक करना है और मैंने उसमें बताया कि पेज नंबर 4 पे आपको प्रोबेशनरी ऑफिसर दिखेगा, बट अभी क्या हो रहा है, पेज नंबर 1 पे आपको प्रोबेशनरी ऑफिसर मिल जाएगा, तो उसमें आप देख लेना, वहाँ पे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड जो ICICI BANK PO का 47 का बैच है उसका लास्ट डेट जो है अप्लाई करने का थर्टी फर्स्ट जनवरी 2019 है, थर्टी फर्स्ट जनवरी 2019 है। प्लीज़ इसको आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप आपको समझ में आया होगा।
तो वीडियो जैसी एंड होगा आपको दो वीडियो दिखेंगी, एक तो ICICI BANK PO 47 batch को किस तरीके से अप्लाई किया जाए और AXIS BANK ABYB program को आपको किस तरीके से अप्लाई करना है, उसकी भी वीडियो आपको मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उसको देख लेना, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड्स। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.